आप जानते हैं कि एक करोड से ज़्यादा पॉपुलेशन है है हैदराबाद शहर का इसमें हजार नहीं लाखों लोग गरीव हैं हिंदुस्तान एक गरीब देश है हम अमरीका जापान और जर्मनी के ऐसा हमारे पास उतना पैसा नहीं है हमारे यहां ऐसे हजारों लोग हैं जो शाम को कमाते हैं तब सुबह खाते हैं उनके तरफ हमारी जिम्मेवारी और भी जादा है मैं आप से गुजारिश करता हूँ कि उन गरीबों को आपकी रहम की जरूरत है आपकी लाठी की जरूरत उनको नहीं है ऐसे मौके पे मैं आप से रिक्वेस्ट करता हूँ कि उन गरीबों को लाठी नहीं दिखाएं शायद वो अपने बच्चों को खिलाने के लिए उनके लिए कुछ सामान खरीदने के लिए घर से बाहर आएं उन्हें मदद कीजिए उनको समझाईए और जहां तक संभव हो जी एचेमसी के तरफ से प्राइवेट डोनर्स के तरफ से अरेंज करके उनको घर दीजिए उनके घर पे खाना पहुँचाईए एक भूखा इंसान को अगर खाने की तालास में वो बाहर निकला है और उसे हम लाठी से मारेंगे तो ये तो बढ़ा बहुत तकलीफ की बात होगी आपके महनत आपके डेडिकेशन पर पानी फिर जाएगा हैदराबाद सिटी पुलीस के 10,000 पुलीस आफिसर्स इतनी कड़ी महनत कर रहे हैं 24 आवर्स लेकिन अगर 10 पुलीस आफिसर्स गलत जगह लाठी का यूज़ कर रहे हैं तो ये 10,000 लोगों के महनत को खत्म कर देता है हमारे dear officers जब कभी भी society में देश में शहर में कोई मुश्किल आती है कोई crisis आता है तो इश्वर अल्ला इस crisis को एक opportunity के तरह से भी देता है हम लोगों को अगर एक तरफ ये कोरोना एक crisis है तो दूसरी तरफ ये कोरोना एक opportunity है एक मौका है मौका है कि आप अपने दिल में जो रहम है उसको आप बाहर दिखाएं दूसरे को बताए कि पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर भी एक दिल है और वो दिल उन गरीबों के लिए है जिन्हें आपकी मदद की जरूरत है कोरोना के समय जो हम लोगों के उपर जिम्मेवारी आई है lockdown की उसके साथ ये भी जिम्मेवारी है कि हम गरीबों के साथ रहे हैं मुझे यह देखकर इतनी खुशी होती है कि पिछले 20 दिनों में कम से कम आठ ऐसे पुलिस ऑफिसर हैं कॉंस्टेबुल ऑफिसर जो प्रेगनेंट लेडी को अपनी गारी में बिठा कर हॉस्पिटल ले गए जब वो लोग advanced stage of pregnancy का था इस तरह की वारदात को देखकर हमारी आँख नम हो जाती है परसों एक विक्टिम को अपने blanket से कभर करके एक कॉंस्टेबुल ऑफिसर ने हॉस्पिटल पहुचाया मैं उन तमाम कॉंस्टेबुल ऑफिसर को सेलूट करता हूँ ऐसे देश में आज इस crisis के समय खाकी वर्दी जब सामने खड़ा है तो लोगों को उसके प्रती श्रधा, उसके प्रती इज़त, उसके प्रती फक्र होना चाहिए और मैं गर्व के साथ ये कहता हूँ कि आप लोगों के टीम मेंबर होने का मुझे बहुत फक्र है कल एक वीडियो बहुत वाइरल हुआ जिसमें एक आटो ड्राइवर खुद अपने आटो को तोड़ते हुए दिखाया गया बहुत तकलीफ की बात है कितना दर्द होगा उसके अंदर कि वो खुद अपना आटो खुद तोड़ रहा है दोस्तों इस तरह की जो घटनाएं होती है उससे हमें पता चलता है कि जो दर्द है इनसान के अंदर उस दर्द को मिटाना हमारा फर्ज है कोशिश करना हमारा फर्ज है आप सभी को मैं एक बात फिर बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ कि हैदराबाद शहर को आपके सर्विसेज आपके सैक्रिफाइस आपके हार्ड वर्क के उपर बहुत फक्र है मुझे बहुत खुशी है कि मैं आप लोगों के टीम का एक मेंबर हूँ आने वाले समय में इस बात का ध्यान रखे कि आप हमेशा गरीबों के लिए हैं पहली मदद गरीब को करें अमीर अपना मदद खुद कर लेंगे हम गरीब के लिए हैं इस बात को दिल में जरूर रखें बहुत बहुत धन्यवाद जैहिंद अंजनी कुमार कमिशनर और पुलीस